देश में कोरोना वैक्सीन की कीमतों को लेकर चल रहे विवादों के बीच मोदी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। मोदी सरकार ने सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक को साफ कह दिया है कि वैक्सीन की कीमतें कैसे कम हो, इसकी संभावनाओं को तलाशें। यानी कि साफ है, मोदी सरकार चाहती है कि वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां दाम को कम करें ताकि देशवासी कोरोना का टीका आसानी से लगवा सके। सूत्रों ने India टुडे को बताया कि केंद्र सरकार ने वैक्सीन की कीमतों को लेकर सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक से बात की है और उनसे कहा है कि वो सभी संभावनाएं तलाशी जाएं जिससे वैक्सीन की कीमतें कम हो सके। सूत्रों से पता चला है कि भारत बायोटेक ने वैक्सीन की कीमत कम करने का फैसला लिया है। हालांकि भारत बायोटेक वैक्सीन की कीमतें सिर्फ राज्य सरकारों के लिए ही कम कर सकती है। निजी अस्पतालों को मिलने वाली वैक्सीन की कीमत कम नहीं होगी। दरअसल एक मई को कोरोना वैक्सीनेशन का तीसरा फेज शुरू हो रहा है। इसके तहत अठारह साल से ऊपर के सभी लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी। इससे पहले सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक ने अपनी वैक्सीन की कीमतें जारी की हैं। दोनों ही कंपनियों ने केंद्र सरकार, राज्य सरकार और निजी अस्पतालों के लिए वैक्सीन की अलग अलग कीमतें तय की हैं। कोविशील्ड बना रही सीरम इंस्टीट्यूट की एक डोज केंद्र सरकार को डेढ़ सौ रुपये, राज्य सरकार को चार सौ रुपये और निजी अस्पतालों को छह सौ रुपये में देगी, जबकि भारत बायोटेक कोवैक्सीन की एक डोज केंद्र सरकार को डेढ़ रुपये में, राज्य सरकार को छह सौ रुपये में और निजी अस्पतालों को बारह सौ रुपये में देगी। वैक्सीन की तीन अलग अलग कीमतों को लेकर जमकर विवाद हो रहा है। बता दें, कोरोना वैक्सीन के तीसरे चरण का अभियान एक मई से शुरू हो रहा है। इसमें अठारह साल से ज्यादा उम्र वालों का वैक्सीनेशन किया जाएगा। इसके लिए कोविन प्लेटफॉर्म और आरोग्य सेतु ऐप पर अट्ठाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से रजिस्ट्रेशन की शुरुआत हो जाएगी। इस आयु सीमा वाले लोग कोविन पोर्टल पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। भारत में इस वक्त तीन वैक्सीन के इस्तेमाल को मंजूरी मिली है। पहली वैक्सीन है कोविशील्ड, जिसे सीरम इंस्टीट्यूट बना रहा है, और दूसरी है कोवैक्सीन, जिसे भारत बायोटेक ने आई सी एम आर के साथ मिलकर बनाया है। तीसरी वैक्सीन है स्पुतनिक फाइव, जिसे इमरजेंसी यूज की मंजूरी मिल गई है। ये रूसी वैक्सीन है जिसे भारत की डॉक्टर रेड्डी लैब बनाएगी। बताया जा रहा है कि मई में स्पुतनिक फाइव का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। अब देखना ये होगा कि वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां कितनी जल्दी सरकार की बात को समझती हैं और वो दाम को कितना कम करती हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat tak.